नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। शिवसेना सांसद संजय राउत ने बीजेपी को चेतावनी देते हुए कहा है कि अब तक हमने बहुत बर्दाश्त किया है, लेकिन अब बर्बाद भी करेंगे। आने वाले कुछ दिनों में महाराष्ट्र बीजेपी के साढ़े तीन लोग जेल की सलाखों के पीछे होंगे। वहीं संजय राउत ने कहा है कि शिवसेना आदित्य ठाकरे के नेतृत्व में देश भर में लोकसभा चुनाव लड़ेगी। इसी बीच सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे ने राज्य सरकार के आश्वासन के बाद सुपरमार्केट और किराना दुकानों पर वाइन की बिक्री की अनुमति देने संबंधी महाराष्ट्र सरकार के फैसले के विरुद्ध अपनी प्रस्तावित भूख हड़ताल वापस ले ली है। तो जल यातायात को बढ़ावा देने के लिए मुंबई में वॉटर टैक्सी की शुरुआत हो रही है। उधर जल जमाव की समस्या से निजात पाने के लिए मुंबई में कलवा और मुम्ब्रा के बीच रेलवे ट्रैक के नीचे माइक्रो टनल तैयार की जा रही है। प्रदेश की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
शिवसेना सांसद संजय राउत ने बीजेपी को चेतावनी देते हुए कहा है कि आने वाले कुछ दिनों में महाराष्ट्र बीजेपी के साढ़े तीन लोग जेल की सलाखों के पीछे होंगे। अब तक हमने बहुत बर्दाश्त किया है, लेकिन अब बर्बाद भी करेंगे। संजय राउत के इस बयान के बाद महाराष्ट्र की सियासत में कयासों का दौर शुरू हो चुका है। संजय राउत ने कहा कि ठाकरे परिवार और शिवसेना पर जो कीचड़ उछाला जा रहा है, उसका जवाब कल दिया जाएगा। संजय राउत ने कहा कि ये सभी को पता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ और किसके बारे में बोल रहा हूँ। हमाम में सब नंगे होते हैं। मैं रिपीट करता हूँ, देशमुख जेल के बाहर होंगे और बीजेपी वाले जेल के भीतर। हमें धमकियां मत दो, हम धमकियों से डरने वाले नहीं हैं। मैं तो बिल्कुल भी नहीं। कल शिवसेना भवन में शाम चार बजे इस संदर्भ में एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी, जिसमें शिवसेना के सभी बड़े नेता, सांसद और विधायक शामिल होंगे। दरअसल बीते दिनों में संजय राउत के परिवार और उनके करीबियों पर केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। बीते वर्ष प्रवर्तन निदेशालय ने उनकी पत्नी वर्षा राउत से 55 लाख रुपयों के संदर्भ में पूछताछ की थी। इसके बाद ईडी ने संजय राउत के करीबी प्रवीण राउत को भी गिरफ्तार किया था। इतना ही नहीं, उनकी बेटी की शादी में जिस डेकोरेटर ने काम किया था, उसे भी प्रवर्तन निदेशालय ने पूछताछ की थी। राउत को लालू यादव की तरह जेल में डालने की भी धमकी दी गई थी। शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र के मंत्री आदित्य ठाकरे के नेतृत्व में पार्टी देश भर में लोकसभा चुनाव लड़ेगी। हम अभी गोवा से वापस आए हैं और जल्द ही आदित्य ठाकरे के साथ उत्तर प्रदेश का दौरा करेंगे। अखिलेश यादव वहां अपनी सरकार बनाने जा रहे हैं। आदित्य ठाकरे के नेतृत्व में हम देश भर में लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। इसकी तैयारियां चल रही है।
देश भर के युवाओं पर हमारा फोकस रहेगा, साथ ही हिंदुत्व के मुद्दे पर लोगों को सच से वाकिफ कराएँगे। हमारा जनाधार तेजी से बढ़ रहा है, लोग शिवसेना की तरफ आस भरी नजर से देख रहे हैं। राउत ने कहा कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी पर बढ़त बनाए हुए है। गोवा खिचड़ी की स्थिति का सामना कर रहा है, लेकिन कांग्रेस को 2012 से बीजेपी पर बढ़त हासिल हुई है। पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत मनोहर पार्रिकर के बेटे उत्पल को पणजी के लोगों से अच्छा समर्थन मिल रहा है। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा की राहुल गांधी पर की गई विवादास्पद टिप्पणी पर राउत ने कहा कि कांग्रेस ने उनके लिए बहुत कुछ किया, लेकिन इसके बावजूद शर्मा उसे निशाना बना रहे हैं। इसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ सकता है। कांग्रेस उनके खिलाफ एक साथ कई मोर्चे खोलने की तैयारी में है। मुख्यमंत्री होकर उन्होंने जिस अशोभनीय भाषा का इस्तेमाल किया है, वह कतई जायज नहीं है। सामाजिक कार्यकर्ता अन्ना हजारे ने सुपरमार्केट और किराना दुकानों पर वाइन की बिक्री की अनुमति देने के महाराष्ट्र सरकार के फैसले के विरुद्ध अपनी प्रस्तावित भूख हड़ताल वापस ले ली है और कहा कि राज्य सरकार ने आश्वासन दिया है कि वह इस नीति पर आगे बढ़ने से पूर्व नागरिकों के विचारों पर गौर करेगी। उन्होंने दावा किया है कि महाराष्ट्र सरकार के अधिकारियों के साथ चर्चा के दौरान मैंने उनसे कहा कि मुझे अब राज्य में रहने की इच्छा नहीं होती। इसके बाद सरकार ने अपने इस फैसले पर पुनर्विचार करना शुरू कर दिया है। कुछ दिन पहले हजारे ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर उनसे कहा था कि राज्य के लोगों ने मांग की है कि सुपरमार्केट और किराना दुकानों पर वाइन की बिक्री की अनुमति संबंधी नीति वापस ली जाए। उन्होंने 9 फरवरी को ये ऐलान किया था कि वे 14 फरवरी से दुकानों में वाइन बेचे जाने के महाराष्ट्र सरकार के फैसले के खिलाफ अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर बैठेंगे। हालाँकि इस मुद्दे पर संजय राउत ने सरकार का बचाव करते हुए ये अपील की थी कि ठाकरे सरकार ने एक नई पॉलिसी को मंजूरी दी है। यह फैसला किसानों के हित में है और इससे उनकी आय दो गुनी हो जाएगी। इस फैसले का विरोध करने वाले किसान विरोधी है। हालाँकि वाइन बिक्री के लिए मानदंड, जैसे स्कूलों और पूजा स्थलों से न्यूनतम दूरी के साथ साथ स्थानीय निषेध कानून आदि का पालन करना होगा। जल यातायात को बढ़ावा देने के लिए मुंबई में वाटर टैक्सी की शुरुआत हो रही है। इस सप्ताह से यात्रियों को मुंबई से बेलापुर, जेएनपीटी, नेरुल, एलिफेंटा तक सफर करने के लिए वाटर टैक्सी के रूप में सफर का एक और विकल्प उपलब्ध होगा। शुरुआती चरण में तीन रूट पर वाटर टैक्सी चलेगी। Nerul Belapur, JNPT Elephanta, Nerul domestic cruise terminal JNPT, Elephanta Nerul और domestic cruise terminal Belapur, Nerul domestic cruise terminal के बीच सेवा उपलब्ध होगी। हर स्टॉप पर टैक्सी करीब 10 मिनट के लिए रुकेगी। वाटर टैक्सी की सेवा मुंबई से हर एक घंटे में उपलब्ध होगी। यात्रियों की संख्या के आधार पर सेवा में वृद्धि की जाएगी। सेवा शुरू करने के लिए प्रशासन ने मुंबई के domestic cruise terminal Belapur JNPT में जेट्टी तैयार करने का काम कर लिया है। 17 फरवरी से आम यात्रियों के लिए ये सेवा उपलब्ध होगी। अभी नवी मुंबई से साउथ मुंबई में सड़क मार्ग से पहुँचने के लिए डेढ़ से दो घंटे और रेल मार्ग से करीब 50 से 60 मिनट का समय लगता है।
जल मार्ग से ये सफर केवल 40 से 45 मिनट में पूरा करना संभव होगा। यात्रियों का सफर आसान बनाने के साथ ही यात्रियों की सुरक्षा पर भी ध्यान दिया गया है। इसके तहत यात्रियों को पाँच लाख रुपए का बीमा कवर उपलब्ध करवाया जाएगा। नागरिकों को ट्रैफिक की समस्या से निजात दिलाने के लिए सरकार वाटर टैक्सी को बढ़ावा देने की योजना पर काम कर रही है। प्रशासन से सेवा शुरू करने के लिए विभिन्न स्थानों पर जेट्टी तैयार की है। एक तरफ से यात्रियों को सात सौ पचास रुपए खर्च करने होंगे, दो तरफा किराया बारह सौ रुपए होगा। ग्यारह हजार रुपए खर्च कर यात्रियों को मासिक पास की भी सुविधा उपलब्ध होगी। मध्य रेलवे की मेन लाइन पर ठाणे और दीवा के बीच पांचवी छठी लाइन तैयार होने से प्रशासन की बड़ी परेशानी दूर हो गई। अब इस सेक्शन में ट्रेनें बिना किसी रुकावट के दौड़ सकेगी, लेकिन प्रशासन के सामने एक और चुनौती है जिसे हर साल जूझना पड़ता है। यह है मानसून का संकट, जब पटरियों पर पानी जमा होने के कारण ट्रेनों को ब्रेक लगाना पड़ता है। हर साल मुम्ब्रा, कालवा और दीवा सेक्शन में ऐसी मुसीबत से रूबरू होना पड़ता है। इससे छुटकारे के लिए अब रेलवे द्वारा तैयारी की जा रही है और इस क्रम में मध्य रेलवे ने एक बार फिर माइक्रो टनलिंग तकनीक पर भरोसा जताया है। सैंडहर्स्ट रोड और मस्जिद जैसे इलाकों में जल जमाव की समस्या को दूर करने के लिए पिछले साल ट्रैक के नीचे छोटी-छोटी सुरंगें बनाई गई थी। इन सुरंगों यानी माइक्रो टनल से बारिश के दौरान जल जमाव के संकट का समाधान हो गया था। इस तरह की टनल अब कलवा और मुम्ब्रा के बीच तैयार की जा रही है। मुम्ब्रा और कलवा स्टेशन पर जल जमाव की समस्या बरसों पुरानी है। मध्य रेलवे के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि इन स्टेशनों पर काम शुरू करने के लिए पांचवी और छठी लाइन का काम पूरा होने का इंतजार किया जा रहा था। अब जल्द ही टेंडर निकालकर ठेकेदार को नियुक्त किया जाएगा। ये काम तीन महीनों में पूरा कर लिया जाएगा। कलवा और मुम्ब्रा के बीच पटरियों के दोनों छोर को पार करने के लिए ट्रैक से 70 मीटर नीचे सुरंगें बनाई जाएगी। ये सुरंगें दो अलग-अलग स्थानों पर बनेगी। इसके लिए जो ड्रेनेज बनेगा उसकी गहराई भी ट्रैक से करीब दो मीटर नीचे तक होगी।
असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा की बयानबाजी से कांग्रेस खफा है। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने एक प्रस्ताव पारित कर बिस्वा शर्मा को तत्काल बर्खास्त करने और उनके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज करने की मांग की है। वहीं गोवा में आज वोटिंग हो रही है। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने 100% बहुमत हासिल करने का दावा किया है। उनका मानना है कि भाजपा राज्य में पिछले 10 साल के कामकाज के आधार पर एक बार फिर सरकार बनाएगी। तो यूक्रेन में जारी तनाव को देखते हुए दिल्ली स्थित राष्ट्रपति सचिवालय में एक याचिका दायर कर वहां अध्ययनरत 20,000 भारतीय छात्रों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और उनकी सुरक्षित देश वापसी की गुहार लगाई गई है। इसी बीच अब यूके, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ भी हिजाब विवाद में कूद पड़े हैं। योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि क्या मैं पूरी यूपी के सभी लोगों को बोल सकता हूं कि भगवा धारण कर ले। उधर इसरो ने सोमवार सुबह पांच बजकर उनसठ मिनट पर P S L V C fifty two को सफलतापूर्वक लॉन्च कर दिया है। ये 2022 का पहला प्रक्षेपण अभियान है।
देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा के राहुल गांधी पर विवादित टिप्पणी करने के बाद अब इस पर राजनीति तेज हो गई है। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने आज एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें असम के सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा को तत्काल बर्खास्त करने और उनके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज करने की मांग की गई। तेलंगाना कांग्रेस प्रमुख रेवंत रेड्डी ने कहा कि सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा की टिप्पणी गांधी परिवार या कांग्रेस के खिलाफ नहीं है, बल्कि मातृत्व का अपमान है। कांग्रेस कार्यकर्ता 14 फरवरी को तेलंगाना के समीप 709 पुलिस थानों में शर्मा के खिलाफ आपराधिक शिकायत दर्ज कराएंगे। हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा था कि राहुल गांधी की भाषा बिल्कुल वैसी ही है जैसी उन्नीस से पहले की जिन्ना की थी। उन्होंने राहुल गांधी को आधुनिक जिन्ना तक कह डाला। सीएम ने कहा कि ऐसा महसूस होता है कि राहुल गांधी के अंदर जिन्ना का भूत घुस गया है। इससे पहले उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान सीएम बिस्वा ने कहा था कि देश के प्रथम रक्षा प्रमुख दिवंगत बिपिन रावत के नेतृत्व में पाकिस्तान में सेना की ओर से की गई सर्जिकल स्ट्राइक का राहुल गांधी ने सबूत मांगा। क्या मैंने कभी सबूत मांगा कि आप राजीव गांधी के बेटे हो या नहीं? इस बयान पर कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि इस तरह की टिप्पणी की कभी उम्मीद नहीं की जा सकती। एक सीएम को पता होना चाहिए कि कब और क्या बोलना है। देश के सबसे छोटे राज्य गोवा की 40 सीटों पर आज वोटिंग हो रही है। राज्य में एक ही चरण में मतदान होना है। भाजपा के 40, कांग्रेस के 37, आप के उनचालीस, टीएमसी के 26, एमजीपी के 13 और अड़सठ निर्दलीय है। राज्य के कुल ग्यारह दशमलव छप्पन लाख वोटर्स आज इनकी किस्मत तय करेंगे। राज्य के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने कहा कि भाजपा राज्य में पिछले 10 साल के कामकाज के आधार पर एक बार फिर सरकार बनाएगी। सावंत ने 100 प्रतिशत बहुमत हासिल का दावा भी किया। मुख्यमंत्री सावंत ने मतदान के लिए जाने से पहले रुद्रेश्वर मंदिर पहुंचकर पूजा अर्चना की। इसके बाद उन्होंने कोथाम्बी जाकर वोट किया। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के बेटे उत्पल ने पणजी में वोट डाला। वे इसी सीट से चुनाव मैदान में है। उत्पल ने भी अपनी जीत का भरोसा तो जताया, लेकिन जब उनसे भाजपा के विरोध पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने चुप्पी साध ली। माना जा रहा है कि भाजपा का विरोध करके वे पिता के निधन के बाद मिलने वाले सहानुभूति वोट को खत्म करना नहीं चाहते हैं। वहीं चुनाव बाद बनने वाली संभावनाओं के दरवाजे भी खुले रखना चाहते हैं। कांग्रेस नेता माइकल लोबो ने कहा कि मनोहर पर्रिकर ने कहा था कि जब तक मैं जिंदा हूं अपने बेटे को राजनीति में नहीं लाऊंगा। अगर वे आएंगे तो अपने बलबूते पर आएंगे। अगर उत्पल पर्रिकर जीतते हैं तो हम उनसे बात करेंगे। गोवा के स्वास्थ्य मंत्री विश्वजीत राणे ने मैम विधानसभा क्षेत्र की बूथ संख्या 42 में जाकर मतदान किया है। यूक्रेन को लेकर रूस और नाटो फोर्सेस के बीच उपजा तनाव अब दुनिया के दूसरे देशों को भी प्रभावित कर रहा है। पूर्वी यूरोप में युद्ध के खतरे के बीच यूक्रेन में इंजीनियरिंग और मेडिकल की पढ़ाई कर रहे बीस हजार भारतीय छात्र भी आफत में पड़ गए हैं। इनमें से ज़्यादातर छात्र आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, पंजाब और राजस्थान से है। इन छात्रों को वापस भारत लाने के लिए दिल्ली स्थित राष्ट्रपति सचिवालय में याचिका भी दायर की गई है। राजस्थान के कांग्रेस नेता चरमेश शर्मा की तरफ से दायर याचिका में कहा गया, पूरे देश से 18 से 20 हजार भारतीय स्टूडेंट्स यूक्रेन की अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई के लिए गए हैं। भारत सरकार की तरफ से अभी तक इनके जीवन से जुड़े हुए इस गंभीर मसले पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है। राजस्थान के भी लगभग एक हज़ार छात्र यूक्रेन में मौजूद है। यूक्रेन लंबे वक्त से भारतीय मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए पसंदीदा जगह रही है। भारत के मुकाबले यहाँ पर आसानी से प्रवेश मिल जाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अधिकांश भारतीय छात्र पश्चिमी यूक्रेन में रहते हैं, जबकि तनाव की स्थिति पूर्वी बॉर्डर पर है। यूक्रेन में पढ़ रहे भारतीय छात्रों के मुताबिक भारत के मेडिकल कॉलेजों में करीब अठासी हजार सीटें हैं, जबकि आठ लाख से ज़्यादा बच्चे एग्जाम देते हैं। इसके मुकाबले यूक्रेन में आसानी से दाखिला मिल जाता है। इस वजह से बच्चे यहाँ का रुख करते हैं। रूसी हमले के मद्देनज़र कई इंटरनेशनल एयरलाइंस ने भी यूक्रेन के लिए उड़ानें निलंबित कर दी। बहुत से दूतावासों ने कीव से अपने गैर जरूरी कर्मचारियों को वापस बुला लिया है।
यूपी चुनाव के दूसरे चरण से पहले हिजाब विवाद को खूब तुल दिया गया। समाजवादी पार्टी असदुद्दीन ओवैसी से लेकर प्रियंका गांधी तक ने कर्नाटक के स्कूलों में हिजाब बैन किए जाने पर मोर्चा खोला और एक बड़े वोट बैंक को अपने पक्ष में करने की कोशिश की। अब यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ भी हिजाब विवाद में कूद गए हैं। इसके साथ ही यूपी के चुनावी मैदान में हिजाब बनाम भगवा की राजनीति का भी आगाज हो गया है। सीएम योगी के बयान ने एक नए विवाद की तरफ कदम बढ़ाया है। योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि क्या मैं यूपी के सभी लोगों को बोल सकता हूं कि भगवा धारण करें? ये हकीकत है कि भारत की व्यवस्था संविधान के अनुरूप चलनी चाहिए। हमारी व्यक्तिगत आस्था और पसंद नापसंद हम देश और संस्थाओं पर लागू नहीं कर सकते हैं। क्या मैं उत्तर प्रदेश सरकार के सभी कर्मचारियों या प्रदेश के लोगों को बोल सकता हूं कि आप भी भगवा धारण करें? स्कूल में ड्रेस कोड लागू होना चाहिए। ऐन चुनाव के दिन योगी ने इस मुद्दे को छोड़कर अगले चरणों के लिए मुद्दा गरमा दिया है। योगी आदित्यनाथ ने हिजाब के मुद्दे पर हो रही राजनीति का जवाब तीन तलाक को लेकर दिए गए फैसले से दिया है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने बेटियों को सशक्त बनाने के लिए ही तीन तलाक का फैसला किया है। उन्हें स्वावलंबी बनाने की कोशिश की जा रही है। उसी बेटी के हित के लिए हम शरीयत की जगह संविधान के अनुसार फैसले लिए जाने की बात कर रहे हैं। हर बेटी को सुरक्षा, हर बेटी के सम्मान और हर बेटी का स्वावलंबन का कार्य होगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने सोमवार सुबह पाँच बजकर उनसाठ मिनट पर P S L V C fifty two को सफलतापूर्वक लॉन्च कर दिया है। ये 2022 का पहला प्रक्षेपण अभियान है। P S L V C fifty two के जरिए धरती पर नजर रखने वाले उपग्रह E O S zero four को कक्षा में भेजने के लिए 25 घंटे की उल्टी गिनती रविवार सुबह शुरू हो गई थी। ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी पी एस एल वी अपने साथ दो छोटे उपग्रहों को भी लेकर गया। इसका प्रक्षेपण आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के पहले लॉन्च पैड से सोमवार को सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट पर निर्धारित समय पर किया गया। E O S zero four एक रडार इमेजिंग सैटेलाइट है, जिसे कृषि, वानिकी और वृक्षारोपण, मिट्टी की नमी और जल विज्ञान व बाढ़ मानचित्रण जैसे अनुप्रयोगों एवं सभी मौसम स्थितियों में उच्च गुणवत्ता वाली तस्वीरें प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। पीएसएलवी अपने साथ में दो छोटे उपग्रहों को भी ले गया है, जिनमें कोलोराडो विश्वविद्यालय, बोल्डर की वायुमंडलीय और अंतरिक्ष भौतिकी प्रयोगशाला के सहयोग से तैयार किया गया भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान का उपग्रह इंस्पायर सेट वन भी शामिल है। इसमें एनटीयू, सिंगापुर और एनसीयू ताइवान का भी योगदान रहा। इस उपग्रह का उद्देश्य आयन मंडल के गति विज्ञान और सूर्य की कोरोनल उष्मीय प्रक्रियाओं की समझ में सुधार करना है। वही दूसरा उपग्रह इसरो का एक प्रौद्योगिकी प्रदर्शक उपग्रह है।
रूसी सेना के भीषण हमले के खतरे के बीच अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने यूक्रेन के राष्ट्रपति को मदद का पूरा भरोसा दिया है। उन्होंने कहा है कि यूक्रेन के खिलाफ रूस की किसी भी आक्रामक कार्रवाई का अमेरिका अपने सहयोगी देशों के साथ मिलकर तेजी से और बहुत जोरदार जवाब देगा। वहीं पाकिस्तान के पीएम इमरान खान की तीसरी पत्नी बुशरा बीबी मानेका इस्लामाबाद में बने इमरान खान के घर बनी गाला को छोड़कर लाहौर चली गई है। तो पाकिस्तान में ही पंजाब में खानेवाल जिले के डेरावाला गांव में कुछ कट्टरपंथियों की भीड़ ने कुरान की बेअदबी के नाम पर मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति की पीट पीट कर हत्या कर दी। इसी बीच भारत सरकार ने एक बार फिर से डिजिटल सर्जिकल स्ट्राइक करते हुए चौपन नए चाइनीज ऐप्स पर बैन लगा दिया है। उधर अमेरिका के लॉस एंजलिस में गायक जस्टिन बीबर के कॉन्सर्ट के बाद एक रेस्टोरेंट में आयोजित पार्टी के बाहर हुई गोलीबारी में चार लोग घायल हो गए हैं। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
रूसी सेना के भीषण हमले के खतरे के बीच अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने यूक्रेन के राष्ट्रपति को मदद का पूरा भरोसा दिया है। साथ ही दोनों ही राष्ट्रपतियों ने इस बात पर जोर दिया कि वे रूस के साथ तनाव को घटाने के लिए राजनयिक प्रयास करते रहेंगे। बाइडन का यह बयान ऐसे समय पर आया है जब अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने चेतावनी दी है कि रूस यूक्रेन पर हमला करने के लिए बहाना तलाश रहा है। व्हाइट हाउस ने बाइडन और जेलेंस्की से बातचीत के बाद जारी अपने बयान में कहा कि राष्ट्रपति बाइडन ने यह स्पष्ट कर दिया है कि यूक्रेन के खिलाफ रूस की किसी भी आक्रामक कार्रवाई का अमेरिका अपने सहयोगी देशों के साथ मिलकर तेजी से और बहुत जोरदार जवाब देगा। उधर यूक्रेन के राष्ट्रपति कार्यालय ने भी एक बयान जारी करके कहा कि दोनों नेताओं ने रूस के हमला करने की सूरत में मॉस्को के खिलाफ संभावित आर्थिक प्रतिबंधों के बारे में चर्चा की। इससे पहले अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेक सुल्लिवान ने सीबीएस न्यूज को दिए इंटरव्यू में कहा कि पिछले दस दिनों में रूसी सैन्य जमावड़े में नाटकीय तेजी देखी गई है। इसके जरिए रूसी सेना कभी भी सैन्य कार्रवाई को लॉन्च कर सकती है। उन्होंने कहा कि हम हमला करने के बहाने समेत सभी आशंकाओं पर सतर्कतापूर्वक नजर रखे हुए हैं। इसके तहत रूसी खुफिया एजेंसी रूस समर्थित बलों पर या रूसी नागरिकों पर पूर्वी यूक्रेन में हमला कर सकती है। वे इस हमले का ठीकरा यूक्रेन पर फोड़ सकते हैं।
पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इमरान खान और उनकी तीसरी पत्नी बुशरा बीबी मानेका के बीच झगड़ा हो गया है। मामला इतना गंभीर हो गया कि बुशरा बीबी इस्लामाबाद में बने इमरान खान के घर बनी गाला को छोड़कर लाहौर चली गई है। वहां वो अपनी दोस्त सानिया शाह के साथ रह रही है। दूसरी ओर बुशरा बीबी जाने के बाद इमरान खान ने अपने घर का सारा स्टाफ बदल दिया है। इमरान खान के घर के माली, कुक और ड्राइवर को भी बदल दिया है। बता दें कि इमरान खान की पहली शादी जेमिमा गोल्डस्मिथ से हुई थी। दोनों ने उन्नीस सौ पंचानवे में शादी रचाई थी। इसके बाद 2004 में दोनों का तलाक हो गया। जेमिमा से तलाक के बाद करीब 11 साल बाद इमरान खान ने रेहम खान के साथ दूसरी शादी की। रेहम खान के साथ भी ज़्यादा दिन तक रिश्ता चल नहीं पाया। मात्र आठ महीने में दोनों के बीच तलाक हो गया। इसके बाद इमरान खान के साथ बुशरा मानेका का नाम जोड़ा गया। हालांकि शुरू में इमरान खान मानेका से अफेयर की बात नकारते रहे, लेकिन साल 2018 में उन्होंने यह स्वीकार किया कि उन्होंने बुशरा से निकाह कर लिया है। करीब चौवालीस साल की मानिक बुशरा इमरान खान 25 साल छोटी है। इमरान खान की तीसरी पत्नी के घर को छोड़कर जाने की खबरों का पाकिस्तान के कई वरिष्ठ पत्रकारों ने सोशल मीडिया पर पुष्टि भी की है। इस घटना की चर्चा तेज है। लोग कह रहे हैं कि देश की सियासत में उलझे इमरान खान अब घर में भी घिर गए हैं। पाकिस्तान के सियालकोट में दिसंबर में श्रीलंकाई नागरिक की हत्या के बाद पंजाब में खानेवाल जिले के डेरावाला गांव में भी कट्टरपंथियों की भीड़ ने कुरान की बेअदबी के नाम पर मानसिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति की पीट पीट कर हत्या कर दी। भीड़ ने कुरान के पन्ने फाड़कर जलाने के आरोप में भीड़ ने इस व्यक्ति को पहले पत्थरों से मारा और फिर शव को पेड़ से लटका दिया। पुलिस के मुताबिक शनिवार देर शाम नमाज के बाद मस्जिद से बेअदबी का ऐलान किया गया, जिसके बाद लोगों की भीड़ जमा हो गई। पुलिस ने आरोपी को पुलिस से छीनकर पेड़ से बांध दिया और जान ले ली। पत्थर मारने शुरू कर दिए। शव को पेड़ से उतारने गए पुलिसकर्मियों पर भी भीड़ ने पत्थर बरसाए। मृतक की पहचान बाराचाक गांव निवासी मुश्ताक अहमद के तौर पर हुई है। वह मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं था। पंजाब के पुलिस महानिरीक्षक एवं सरदार अली खान के मुताबिक 33 नामजद आरोपियों सहित 300 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है, जिसमें जघन्य अपराध और आतंकवाद से संबंधित धाराओं को जोड़ा गया है। पुलिस अब तक बासठ लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है, जिनमें मुख्य आरोपी भी शामिल है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने घटना पर दुख व्यक्त करते हुए कहा कि लिविंग में शामिल दोषियों के साथ गंभीरता से निपटा जाएगा। इसके साथ उन्होंने पुलिस अधिकारियों को भी हिदायत दी कि जो कर्तव्य में विफल होंगे, कानून उनके खिलाफ भी काम करेगा। चीन के साथ आई रिश्तों की खटास खुलकर सामने आने लगी है। भारत सरकार ने एक बार फिर से डिजिटल सर्जिकल स्ट्राइक करते हुए चौपन नए चाइनीज ऐप्स पर बैन लगा दिया है। इन चौपन चाइनीज ऐप्स से भारत की सुरक्षा को खतरा था। इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय ने इन ऐप्स पर बैन लगाया है। ये सभी ऐप्स चीन और अन्य देशों में भारतीय यूजर्स का डाटा भेज रहे थे। कहा जा रहा है कि ये ऐप्स विदेशों सर्वर पर भारतीय यूजर्स का डाटा स्थानांतरित कर रहे थे। ऐप्स पर बैन के लिए गूगल के प्ले स्टोर को आदेश दिया गया है।
बैन हुए चौपन ऐप्स की लिस्ट में कई बड़ी चाइनीज़ कंपनियों के ऐप्स शामिल है। कहा जा रहा है कि बैन हुए चौपन ऐप्स 2020 में बैन हुए ऐप्स के नए अवतार थे। गौरतलब है कि भारत में चाइनीज़ ऐप्स पर बैन की शुरुआत जून 2020 में हुई थी। भारत सरकार ने 29 जून 2020 को पहली डिजिटल स्ट्राइक करते हुए उनसठ ऐप्स पर प्रतिबंध लगाया था। उसके बाद क्रमशः सैंतालीस, एक सौ अठारह और तिरालीस ऐप्स पर बैन लगाए गए। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा उनहत्तर ए के तहत सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने इन सभी ऐप्स पर बैन लगाया है। 27 जुलाई 2020 को जिन सैंतालीस ऐप्स पर प्रतिबंध लगा, वे सभी सैंतालीस ऐप्स पहले बैन हुए उनसठ ऐप्स के क्लोन और लाइट वर्जन थे। चीन की सरकार ने इस मामले पर अभी कुछ भी कहने से इनकार किया है, लेकिन वहां के मुखपत्र ने भारत पर जमकर भड़ास निकाली है। अमेरिका के लॉस एंजलिस में गायक जस्टिन बीबर के कॉन्सर्ट के बाद एक रेस्टोरेंट में आयोजित पार्टी के बाहर हुई गोलीबारी में चार लोग घायल हो गए। पुलिस अधिकारी लिजेत लोमेली के मुताबिक यह घटना द नाइस गाई रेस्टोरेंट के बाहर हुई। पुलिस बयान के अनुसार घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। फिलहाल सभी की हालत स्थिर है। सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक जब रेस्टोरेंट के बाहर गोलीबारी हुई, उस समय रैपर कोडक ब्लैक उर्फ बिल कैपरी लोगों के एक समूह के साथ फोटो खिंचवा रहे थे। इस कार्यक्रम में जिन जानी मानी हस्तियों ने भाग लिया था, उनमें जेफ बेजोस, उनकी प्रेमिका लॉरेन सांचेज, अभिनेता एंथनी रोमोस और टोनी गोंजालेज शामिल थे। बीबर और उनकी पत्नी Hailey Baldwin, Drake, Khloe Kardashian और टोबे मागुइरे समेत मनोरंजन जगत की कई हस्तियों को पार्टी के बाद रेस्टोरेंट में जाते देखा गया था। कहा जा रहा है कि आयोजन स्थल पर बैठे कुछ लोगों के बीच रात के पौने तीन बजे अचानक लड़ाई हो गई। हमले में 24 साल के कोडक ब्लैक घायल हुए हैं। कई राउंड फायर किए गए, जिनमें तीन लोग बुरी तरह घायल हो गए। दो को स्थानीय अस्पताल ले जाया गया। पुलिस विभाग ने तीसरे व्यक्ति को घटनास्थल से दूर ले जाने के बाद अस्पताल पहुंचाया। सभी पीड़ितों की हालत स्थिर बनी हुई है। घटना के पीछे छिपे संदिग्धों की कोई जानकारी नहीं मिल सकी है और मामले में जांच अभी जारी है। आयोजन में बीबर ने आधे घंटे तक परफॉर्म किया। इस दौरान करीब 1500 लोग मौजूद थे। आधी रात को कार्यक्रम खत्म हुआ था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।